इनके एक बार हम भाई साब फरीदाबाद नें पहुंच के फस गए, फरीदाबाद का आदमी कैसा होता है वो बता रहाँ हूं फरीदाबाद पहुंच का एक आदमी मिला, रो रहा ठा मैंने का भाई साउ रो क्यों रहे हो कहला के भाई साब तीन दिन पहले हमारे चाचा जी गुझर गए मैनने का होता है सबका एक समय आता है जाने का राहोल वाली बात नहीं है वो चाचा जी गुझरे तो गुझरे पर वो मेरे नाम पे 25 लाख रुपए छोड़ गए थे मैंने का 25 लाख रुपए छोड़ गए और क्या चाहिए आपको राहुल वाली बात नहीं है दो दिन पहले मेरे फूफा जी गुजर गए मैंने का ठीक है अब गुजर गए तो गुजर गए कहले लेगे राहुल वाली बात नहीं है वो मेरे नाम पे 50 लाख रुपए छोड़ गए मैंने का ठीक है भाई सा 50 लाख रुपए छोड़ गए कितनी बड़िया बात है कहले लेगे राहुल वाली बात नहीं है मैंने का क्या बात है कहते है एक दिन पहले मेरे मामा जी गुजर गए और वो मेरे नाम पर एक करोर रुपए चले गाए तो हमारे कोई भी दिन खाली ना निकले ऐसे हमारे यस्दीव कौशे के लिए जोरदार ताली है अजना जी ने भी जिक्र किया दिगंबर जैनियों के मुनियों के जो वेश भूशा पर जो कुछ लोग कुछ ना समझ लोग टिपनिया कर देते हैं राहूल ने भी उस और इशारा किया तो यहीं परी मंज पर बैठे बैठे कुछ ताजा पंक्तियां लिखें वो आप लोगों के चरणों में प्रेशित करता हूँ कि मानव तन को ढाप कर करता है नितपाप महावीर रहे नगन भी हर पल थे निश्पाप मानव तन को ढाप कर करता है नितपाप महावीर रहे नगन भी हर पल थे निश्पाप हर पल थे निश्पाप अहिंसा पर्मो धर्में राग द्वेश से दूर त्याग तप पोशित कर्में कह कोशिक कविराए न भटको बांधो मन को जाना है एक रोज त्याग कर मानव तन को जाना है एक रोज त्याग कर मानव तन को तालियां फिर भी कम है चंद बहुत अच्छा है अब देखो वो कुलदीप की तरह मेरे को नाटक करने आते नहीं है कि एक लाइन फसाके खड़ा जाओंगे यार कि जब तक तालियां कमजोर है तालियां कमजोर है तालियां कमजोर है बार बार शर्मिंदा करना लोगों को अच्छी बात है बिचारे बजन पूजा करने के लिए आया है तुमने इनको तालियां कमजोर है अगली लाइन नहीं पड़ूँगा जब तक अर कितनी बजवाओगे यार तुम मैं बदाता हूँ आईसा बहर कवी ये शुरू में ये भी कर रहा था तालिया बजानी और ये करना और वो करना है फिर ये सवदेश या दव भी पंक्तियां सोपता हूँ और ये करता हूँ आखरी पंक्ति पे तालियां उठे और वो करना ये करना हर कवी तालियों की डिमांड करता है सीधी सी बात है मैं समझा देता हूँ क्यूं कवियों को तालियों की जूर्थ पड़ती है एडवांस पेमेंट न तब ये माला कमाई है मैंने ये मुफ्त का माल नहीं है भाई साल बहुत प्रिया है क्यों कवियों को तालियों की जूर्थ पड़ती है कि जिस तरह से गीत को संगीत की गुर्मीत को हनी प्रीत की कि जिस तरह से गीत को संगीत की गुर्मीत को हनी प्रीत की सपेरे को बीन की जलोटा को जसलीन की मचली को पानी की बुडापे को जवानी की बच्चों को संसकार की वेपारी को बजार की मरीच को डॉक्टर की नेता को वोटर की समोसे को आलू की बिहार को लालू की मोदी को बढ़ाई की राहुल को लुगाई की, फेस्बुक पर लाइक की, सैलरी में हाइक की चोर को मौके की, मौके पर चोके की, गालों पर लाली की और जीजा को साली की जुर्थ परती है, इसी लिए हम कवियों को आपकी ताली की जुर्थ कोई कवी न जाए खाली और जो ना पीटे अब भी ताली उसको पीटेगी घरवाली कितनी बढ़ी या ताली पहले ही बजा देते हैं वाओ जी क्यों मेरे से इतना खून खराबा करवाया बिना बात कभी टेंशन में आ जाते हैं अगर सामने सुस्त श्रोता हो ना समझ में आते हैं पता नहीं क्या हम अच्छा नहीं सुना रहे हैं सामने वाला अच्छा नहीं सुना रहे हैं और कई बार कविता भी भूल जाते हैं यह बार-बार सवदेश देख रहा था, बाओ जी आकर करके कई देर से माला खोलने की कोशिश कर रहे, वो खुल नी रही, अब इसका ध्यान वाह हो, भूल गया पंक्तियां, मैं देख रहा था, वो संसकार संसकार आगे कारजाई नेरी इसकी, घ्यान तो वाठ का हुए इसका, तो टेंशन आजाती है भाई, सब कही बार, वो गाठ नी खुल रही थी, बाओ जी, प्रनाम करता हूँ, आपने भी पहरा दी, हाँ, हाँ, ने आरे, हाँ, सारी, सब से आगे, बिल्कुल, बिल्कुल, आरे वाब आओ जी, बस मैं समझ गया था जबी, हाँ, वो मेरे को जेठा लाल कह रहे थे, खड़े होगे बबीता के पास जाके हाँ, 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 ह कि हवा का रुख जो बातों से ही अपनी मोड देते हैं, नफा दिखता नहीं जिसमें वो सोदा छोड देते हैं, एक तो जैन साव और उपर से हरियाने के, वो कहते हैं न, एक तो करेला और उपर से नीम चड़ा, कि हवा का रुख जो बातों से ही अपनी मोर देते हैं नफा दिखता नहीं जिसमें वो सोधा छोड़ देते हैं और ज़वानी में सितम कितने किये होंगे जरा सोचो मसूडे से ही जो अखरोट अब भी फोड़ देते हैं माला तो बनती है अब ना दे तो क्या कर ले आदमी अभी नहीं देंगे थोड़ी देर बाद देंगे देखो अभी भी खोली नहीं है वो एक ही खोल अरे कैची लाके काट दो सारी लाव आओ जी यह छोटी दे दी कोई बात कोई बात ने अपने घर का माम ला है अरियाने का कोई दिक्कत ने मैं क्या बता रहा था भूल गया मैं ऐसे ही टेंशन वो भूल जाता है आदमी कई बार ना वो कई बार भूल जाता है देखो, लाल के लिए का कवी सम्मिलन सबसे बड़ा कवी सम्मिलन मना जाता है पूरे देश में, पूरी दुनिया में अब वहाँ पर आकर एक कवी ऐसे ही टेंशन में आगया सामने से किसीने कुछ करी होगी, ध्यान बठका दिया वो भूल गया, पहली लाइन के बाद ही पूरी कवीता बूल गया अब वहाँ पर क्या हुआ, नजारा आप देखिए अब उसने पढ़ना शुरू किया बोला, चोराएं पर खड़ा कुत्ता होगे कुत्ते फेल चोराएं पर खड़ा कुत्ता अब भाई साब पर्ची भी घरी रहेगी वो अब पीछे से संचालक बोला, जल्दी पढ़ो नहीं पबलिक मारेगी कुत्ते की तरह यही पबलिक शांग, पबलिक को कुछ नहीं पता क्या हो रहा है, बढ़ा कवी है पिछले 40 सालों से कविताएं पढ़ रहा है कोई गंबीर संदेश कोई अच्छा मैसेज निकल करके आएगा बोला, चोराएं पर खड़ा कुत्ता और कुत्ते के उपर कुत्ता अब जूरुत नहीं थी कुत्ता चड़ाने की बस वो अंदर यंदर जिद्धो जय चल रही है कि कैसे अगली पंक्ती याद आ जाए बात को संबालने के लिए एक कुत्ता चड़ा दिया बोला, चोराएं पर खड़ा कुत्ता और कुत्ते के उपर कुत्ता और कुत्ते के उपर फेरे कुत्ता अब भाई साब यहाद आए नहीं रहा है और अगला कुत्ते पर कुत्ते के उपर कुत्ता और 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 कुत्त तो अभी पीछे से एक शोता खड़ाओओँ बोला बई वाँ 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 बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया उसकी बगल में बैठा थो उसने мारी उसके कोन भी बखंची माँ किस बात की बहुत बढ़िया कोई मैं आई क्या कह रहा है फालतू की बकवास कर रहा है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बोला कुछ भी कह रहा हूँ तेइस कुटे चड़ चुके बैलेंस दे गिर नहीं रहा एक भी ऐसे एक बार मेरा बैलेंस बना दीजे तालियों से और जो थोड़ी बहुत कसर रह जाए माला या भी आठ बाकी है दो छोड़ देना एक राहूल के लिए एक माताजी के लिए पटके भी रखे है तो बस टेंशन मज़ा आ रहा है पर बावजी मज़े लेना अपनी जिम्मेदारी पर किसी दूसरे की रीष में न कई बार लेने के देने पड़ जाते है वो एक बार हवाई जाज में बंदर और तोत्ता सफर कर रहे अचानक तोत्ते को कुई शरारत सूजी उसने गंटी बजा दी तुरंत आई ए रोस्टेस बोली हंजी बताइए सर मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ बोला मैं तो मजे ले रहा था बंदर ने कही यह बहुत बड़िया टेकनिक मजे लेने की तू भी ट्राई कर बंदर ने भी गंटी बजा दी तुरंत फिर आई ए रोस्टेस बोली बताइए सर मैं आपकी क्या सेवा कर सकती हूँ बंदर बोला मैं तो मजे ले रहा था अब भाई साब उनको मिल गया दोनों को खेल कभी तोता गंटी बजा है कभी बंदर गंटी बजा है जैसे ए रोस्टेस आए मैं तो मजे ले रहा था अब एर अश्टेस होगी परेशान उसने कर दी पाइलेट से शिकायत, पाइलेट को आये गुस्सा उसने का दोनों को नीचे फैक दो, अब जैसे ही उड़ते वे वाई जास से दोनों को नीचे फैकने लगे, तो ते ने बंदर से सवाल किया, बला उड़ना आता है, बला उड कि बे रुखी में मजा नहीं आता, बे बसी में मजा नहीं आता, और जब तलक, और जब तलक मार पड़ नहीं जाती, आश्की में मजा नहीं आता, बे रुखी में मजा नहीं आता, बे बसी में, और परंतु भाई सब बाव जी जानते अच्छी तरह से, हर्याना वाले बे पूरा एक गाहाँ डूबने के कगार पर आ गया, सेना की मदद मांगी गई, हेलिकोप्टर आये गाहँवालों को सुरक्षित बाहर निकालने के लिए, पूरे पांच गंटे सुरक्षा, वो बचाव अबियान चलता रहा, आफिर मैं कमांडर ने सर्पंच को बुला लिया, बोला सरपंच साब मुझे बताया गया ता आपके गाउं में 500 लोग रहते हैं 1500 लोगों को निकाल चुका हूं 500 अभी भी नजर आ रहे गड़बड क्या है सरपंच बोला भाई साब माफ करना गलती होगी बोला क्या गलती होगी बोला देखो जी गाउं के बिचारे गरीब भुड़े बाड़े लोग है आज तक ये पैदल सफर करते हैं कोई साइकर पर कोई गोड़ा गाड़ी में कोई बैल गाड़ी में इन्होंने कार की शकल नहीं देखी और आप तो इनको हेलिकोप्टर में लेके जा रहे हो बोला जहां छोड़के आते हो तेहर के फिर वापस आ जाते है बोला बगवान जूट ना बनो है दो बार तो मैं भी आ चुका हूँ यह है हरियाना वालों को ना पता क्या है नाम हुकत है हरियाना से आए जैसे कोई बेवकुफ आदमी है शकल से ही दिखते हैं होते नहीं है बिलकुल भी मैं बताता हूँ क्या होते हरियाना वाले कि सीधे साधे लोग जहां बातों में है रस जहां बहुत सीधे होते हैं बिलकुल सधारंग धर्ती से जुड़े हुए धर्ति पुत्र मुझे याद है हमारे गाओं की चौपाल में शाम को चार बुढ़े बैटे हुक्का गुड़ गुड़ आ रहे अब उनमें चर्चा क्या चल रही बाओ जी कि हरियाना की तरक्की कैसे हो चारो बुढ़े माथा जोड़ के बैठे हुए उक्का गुड़ गुड़ आएं जा हमारा अरियाना बहुत पिछड़ा स्टेट रहे गया इसकी तरक्की कैसे हो इसका विकास कैसे हो तो उनमें से एक बुड़ा बोला काफी देर बाद बोला एक तरकीव हो सकती बोला क्या अगर अरियाना को पहले तो कर दो भारत से अलग और एक नया देश गोशित कर दो बोला इतनी देर में बोला तब भी बेकार बात करी तरने बोला पहले पूरी बात तो सुन ले बोला अच्छा, बता पूरी बात. बहुत बते की बात लेका है, फिर तो ना पासपोर्ट ना भीजा, और फिर तो मारे सारे रपिये भी डालर बन जाएंगे और अंग्रेजी में बात करेंगे और मारे छोरों की गोरी-गोरी मेम आएगी बहुत खुस चोथा बुड़ा चुपचा बैठा उक्का गुड़ गुड़ाए जा और बोल लेना बला रे नथ्थ तू की नी बोल रहा तू भी तो बोल नथ्थ बोला रे भाई मैं तो लू सोच रहा हूं कि गल्ती से अगर हरियाना ने अमरीका को वरा दिया तो अमरीका का के होएगा सीधे साधे लोग जहां बातों में है रस जहां और भाई साव ये हाँ यह आपको नहीं कह रहा है यह मुझे कह रहा है कहीं पर निगाए कहीं पर निशाना आपको नहीं कह रहा है आप बैठे रहो है यह मुझे कह रहा है आप अराम से बैठिए हाँ यह वो कह रहा था वो मेरे बाद कौन कौन दो लोग बचे हैं पांच मिनट तुमारे पांच मिनट माता जी के आपका घर का कारिकरम कभी भी सुडा लेना बाकी समय मेरा नहीं जब से कर रहे थे कोशिक जी तक पहुंचना है कोशिक जी तक पहुंचना है कोशिक जी पहुंच गे तब उनको तो सु नहीं बाई, वो कह रहे हैं ऐसे ही दे दो ऑफिर मैं तु बैठ़ू मेरे सारी मैंनत वहीं पर ठीकी हुई है, सीधे साधे, भुलवाया मत करो यार बीच में, ने फिर मेरे को कुट्थे चड़ाने पड़ेंगे, सीधे साधे लोग जहां बातों में है रस जहां वो ये बता रहा था कि वो मैंने घर बोल दिया वो ये बरतन गिरा देना पनीर गिर गया छोले गिर गये राजमा गिर गये दाल गिर गी भाई सब मैं बताता हूं असली बात मैं गैन के घर रात को करीब मेरे ख्याल से साड़े ग्यारा बज रहे थे साड़े ग्यारा बज रहे थे मैं जा रहा था कहीं से तो मैं कि यार अब और कहीं इतनी रात कहीं ना restaurant खुला होगा ना कोई डाबा रस्ते में अपने भाई रावल का गह रहा है तो मैं अच्छा भाई हम तो अपने साफ सफाई करके चोला चुका करके सो रहे थे अब तू आ गए तो दुबारा आटा गूंदना पड़ेगा अथिथी हमारा बगवान होता है करेंगे जरूर करेंगे तो बता कितनी रोटी खाएगा फिर उसी हिसाब से मैं तेरी बाबवी को बोलता हूँ आटा गूंदेगी मैं कि भी चार रोटी खाऊंगा और क्या मैं कोई दानाव थोड़ी लग रहा हूं तेरको बोला चार रोटी तेरे बाबवी के हाथ की खालेगा मैं कि भी ज़्यादा मोटी रोटी बनाती होगी मैं कि एक काम कर तीन रोटी खाल लोगा मैं बोला देख तीन रोटी खाल लेगा ना तू डराने की कोशिस की मेर को मैं कि अच्छे एक काम कर दो रोटी तो खाई लोगा तू आटा लगवा भूख लग रही है बहुत तेज बोला तु सही सही बता दो रोटी खाल लेगा ना फिर जूटा नहीं छोड़ना देख अनका आप मान नहीं होना चाहिए बिलकुल भी फिर दो कही आटा गुंदबारा हूँ मैं कि यार तु एक काम कर एक रोटी का आटा लगवा दे बला एक रोटी के पीछे केतावा चड़ाना सोजाना चुपचा पही सीधे सादे लोग जहां बातों में हैं रस जाना और ये भाई साव एक बार मेरे साथ जैपूर जारा कभी सम्मिलन में माँ आपने देखा हूगा मानेशर पार करते ही बिलासपूर कई नए नए डाबे रेस्टोरेंट कुले हूए एक नए रेस्टोरेंट कुला ता समराट रेस्टोरेंट अब भाई साव इसने देखा बोले यार नया चमक दमक हो रहा है यहीं खाना खाएंगे जैपूर तो बहुत दूरा भी अब वहां देखा वहां बार बोड लगा हुआ कि सो रोटी खाने वाले को हजार रुपे ही नाम इसकी आँख यू लट्टू की तरह चमक गई तुरंद गया मां काउंटर पे मनेजर बैठा हुआ बला भाई साव जो बार बोड लगा हुआ सची बात है बला जी बिलकुल सची बात है तो बला फिर भाई काउंटिंग कोन करेगा बला जी सामने ये लड़का बैठा है बोड पर लिखता जाएगा आप खाना शुरू करो बला ठीक है तो करो काउंटिंग शुरू इसने खानी शुरू करी पांच खा गया दस खा गया पंदरा खा गया पचस कह गया भाई सब रुकने का नाम ही निले उसके मात्य पर पसीना बला यह तो आज खा भी जाएगा इसकी स्पीड देख करके लग रहा है और पैसे भी ले जाएगा राट्टे का और सत्यानास कर रहा है तो उसने क्या किया लड़के को इशारा कर दिया उसने बही मानी शुरू कर दी थोड़ी देर बाद इसकी ब्लैक बच्री इसको आया गुस्सा इसने उठाया ड़स्टर उसको मिटा दिया बोला शुरू से शुरू करते हैं बोला मालाज यह लो अजार रुपे और विदा हो मैं इसलिए कह रहा था एक बार में देते फिर विदा कर मुझे कि सीधे साथे लोग जहां बातों में है रस जहां भाईचाब ऐसे हमारे कॉलिज में एक फंक्शन हो रहा था अब उस फंक्शन में क्या हुआ है एक लड़की ने रोल किया था भुवा जी का बिलकुल ऐसी अंजना जैसी लड़की थी अब सारे लड़के उसको चिड़ान लग गया अगले दिन से वो जैसे बतारा था नो, नुकडणाटक था उसमें एक लड़की का करेक्टर था भुवा जी वाड़ के उसको चिड़ाने लग अगले दिन से जैसे वो लड़की नाजना ए भुवा जी नमस्ते नमस्ते लड़की होगी परिशान। वो गई सीथी principle के पास मैं कोलिट छोड़ के जा रही हूं मेरे को आप TC दे दो क्या बात होगी सारे लड़के मुझे भुवा जी भुवा जी कहके चिडाते हैं बोला नी बेटा गवराओ मत मैं सबको अभी समझाता हूँ सारे लड़के ऐसे होल में खटे के सारे लड़के आकर के बैठ गे principle गए उस लड़की को ले करके बोला बै पहले तो जो भी लड़का इस लड़की को भुवा जी कहता है खड़े हो जाओ सारे के सारे खड़े होगे सारे खड़े होगे principle ने देखा एक लड़का चुपचाप नजरे जुकाए बैठा हुआ है principle को लगा यार कहीं तो अभी संसकार बाकी है कहीं तो सब्देश यादव की कविताओं का असर बाकी है तो बला शाबाश बेटा तुम इन सब को बताओ कि तुम इस लड़की को भुवा जी क्यों नहीं कहते बला जी मैं इन सब का फूपा लागू हूँ principle बला क्या वगवास करते हो बला जी जिस नाटक में ये भुवा जी बनी थी मैं फूपा बना था कि सीदे सादे लोग जहां बातों में है रस जहां हरे बरे खेतों वाला ये तो हरियाना है कि सीदे सादे लोग जहां बातों में है रस जहां हरे बरे खेतों वाला ये तो हरियाना है गीता जी का ग्यान दिया बगवत गीता कि गीता जी का ग्यान दिया कलपना ने मान दिया कल्पना चावला को याद करिएगा, कि गीता जी का ग्यान दिया, कल्पना ने मान दिया, कपिल के बल्ले ने भी, बोला हरियाना है, और लखमी की रागनी में, दूद चाच राबडी में, दंगल अखाडों में भी बसा हरियाना है, और अगली एक पंग्ती आपको लगे, कि हरियाना को ठीक से परबाशित कर दिया, तो पूरे सदन का अशिर्वाद मांगता हूँ, कि लखमी की रागनी में, दूद चाच राबडी में, दंगल अखाडों में भी बसा हरियाना है, चाहे युद कोशल हों, या जिताने मेडल हों, सदा नंबर वन ही रहा हरियाना है, सदा नंबर वन ही रहा हरियाना है, सदा नंबर वन ही रहा हरियाना है, भाई राउल जैन के दिल की धड़कने बड़ी हुई देख करके, मुझे लगता है यहीं विराम दे देना चाहिए, इलाल कुड़ते वाले कह रहे हैं बहुत बढ़िया काम हो गया माला मन कर रहा है आजाओ आजाओ मन कर रहा है तो ऐसे मन की मन में नहीं रखनी चाहिए आज मोदी जी ने भी मन की बात का 107वा एपिसोड टेली कास्ट किया था आप भी अर्याना से है फिर तो बाओ जी दो लेकर के आओ और बड़ी वाली चाटो ये छोटी क्यों लिया है आप भी जो मिल रहा है वो तो ले लो आओ बाओ जी आजो आजो ले फोटो लियो बड़ी आसी एक जैहिंद जैभारब आप बाओ जी जैभारब